हाय, मैं हूँ Amrita और आज का वॉइस ओवर मेरी दोस्त अंकिता ने किया है।
सो, जब मूवी स्टार्ट होती है तब हम एक आदमी को देखते हैं जिस पर कोई दूसरा आदमी हमला करता है और एक अनजान सी जगह पर ले जाता है। जब उस आदमी को होश आता है जिसे हमने मूवी की स्टार्टिंग में देखा था, तब वो खुद को किसी लेबोरेटरी में एक बेड पर बंधा हुआ पाता है। उसी के पास में एक और आदमी लेटा हुआ था जिसकी बॉडी और बदले हुए हुलिये को देखकर हमें पता चलता है कि उस बेचारे पर बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किए गए हैं। अब सीन चेंज होता है और हम पेरिस शहर में मोरो नाम के एक क्राइम इन्वेस्टिगेटर को देखते हैं। अपना नाश्ता खत्म करके मोरो एक नाइट क्लब के पास पहुंचता है। उस नाइट क्लब को किसी ने बुरी तरीके से जला दिया होता है। उसी क्राइम सीन पर हम एक और इन्वेस्टिगेटर को देखते हैं जिसका नाम सेसिल होता है। मोरो के आने से पहले ही सेसिल ने केस की तहकीकात शुरू कर दी थी। वहां से निकलने के बाद मोरो अपने सीनियर से मिलने के लिए पुलिस डिपार्टमेंट आता है। मोरो का जो सीनियर था वो उसके काम में लापरवाही देखता है और उस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है और उसे ये भी कहता है कि जो दूसरी इन्वेस्टिगेटर है सेसिल, उसके साथ उसे काम करना पड़ेगा। अब हम एक स्कूल का सीन देखते हैं जहाँ पर एक लड़का दूसरे बच्चों पर अपने हाथों से आग फेंक रहा होता है, यानी कि फ्लेम फायर थ्रो कर रहा होता है। उसी में से एक लड़की खुद को बचाते हुए वॉशरूम में चली जाती है और वॉशरूम में जाते ही उसकी आंखों से अजीब तरीके से बिजली निकलने लगती है और ये सब होते हुए एक रूडी नाम का लड़का देख रहा होता है। इस बात की खबर लगने पर मोरो अपनी टीम के साथ उस बच्चे को रोकने के लिए स्कूल वाली जगह पर चला जाता है। मोरो उस लड़के का ध्यान अपनी तरफ खींचने की बहुत कोशिश करता है और इसी बात का फायदा उठाकर उस लड़के के हाथ में जो दो ट्यूब सी चीज होती है जिसकी मदद से वो आग फेंक रहा होता है, उसे मोरो नीचे गिरा देता है, जिसके बाद उस लड़के को पुलिस वाले पकड़कर अपने साथ ले जाते हैं। उस लड़के से पूछताछ की जाती है और वहीं पर हमें पता चलता है कि जो नाइट क्लब पर हमला हुआ है वो इस लड़के ने नहीं किया, यानी कि इसके अलावा भी और भी कई लोग हैं जिनके पास ये पावर है। हम एक दूसरे जगह पर एक लड़के को देखते हैं जो किसी से वही सेम ट्यूब खरीद रहा होता है जिसके इस्तेमाल से दूसरे बच्चे भी अपने हाथों से आग फेंक सकते हैं, यानी कि फ्लेम थ्रो कर सकते हैं। मोरो अब अपने फ्लैट में वापस पहुंचता है और हम मोरो के साथ रहने वाले दूसरे आदमी जिसका नाम कार्लो है उसे देख पाते हैं। कार्लो के पास भी कुछ सुपर पावर्स होती है जिसके इस्तेमाल से वो क्रिमिनल्स को पकड़ पाता था, पर बढ़ती उम्र के कारण कार्लो अपनी शक्तियां धीरे धीरे खो रहा है उनका वो सही से इस्तेमाल नहीं कर पा रहा होता। सो इसी बीच कार्लो से बात करते वक्त मोरो किसी ऐसे क्रिमिनल के बारे में पूछता है जो आग फेंक सकता हो, जिस पर कार्लो उसे ब्राशेरो नाम के अपराधी के बारे में बताता है। मोरो तुरंत ही ये खबर अपने सीनियर को देता है कि तभी मोरो को कार्लो का कॉल आ जाता है। कार्लो मोरो को बताता है कि पेरिस शहर के ही किसी कैफे में ब्राशेरो काम किया करता था, जिस दौरान वो किसी कैलिस्टा नाम की लड़की से भी मिलता था। कैलिस्टा लोगों को बास्केटबॉल की ट्रेनिंग दिया करती है। कैलिस्टा के पास भी एक सुपर पावर है जिससे वो भविष्य यानी कि फ्यूचर और अतीत यानी कि पास्ट को देख सकती है। मोरो कैलिस्टा के पास उसे मिलने के लिए आता है और कैलिस्टा से ब्रासेरो को ढूंढने के लिए मदद मांगता है, पर कैलिस्टा मोरो को मना कर देती है और वहां से चली जाती है। हम मोरो को सेसिल के साथ हॉस्पिटल में देखते हैं। दोनों ही आकर एक डॉक्टर से मिलते हैं और वो डॉक्टर उन्हें एक जली हुई लाश दिखाता है। डॉक्टर उन दोनों से कहता है कि ये लाश ब्रासेरो की है, जिसके अंदर से उसका पूरा खून निकाल लिया गया है, जिसके बाद उसके खून को ट्यूब्स में डालकर लोग आग की शक्तियां हासिल कर पा रहे हैं। रूडी लाइब्रेरी में उसी लड़की जिसका नाम लिली होता है उसे मिलने आता है। ये वही लड़की है जिसे रूडी ने वॉशरूम में देखा था। रूडी लिली को अपना नंबर देता है और उसे कॉल करने के लिए कहता है और वहां से चला जाता है। मोरो केस को लेकर तहकीकात में लगा होता है। मोरो को नाइट क्लब के बाहर रखे सी सी टी वी से कुछ पिक्चर्स मिलती हैं, जिसमें छह लोगों की तस्वीर दिखाई देती है जो उस रात हादसे में घायल हुए थे, लेकिन उनमें से सिर्फ पांच ही लोग ऐसे हैं जो इलाज के लिए हॉस्पिटल गए थे। जिसे जानने के बाद मोरो सेसिल के साथ एक हॉस्पिटल में जाता है। उन्हें वहां कुछ समय पहले ही एक लड़का जिसका शरीर आधा जल चुका रहता है उसे एडमिट किया गया है मालूम पड़ता है। मोरो उस लड़के से सच निकलवाने की बहुत कोशिश करता है, पर वो लड़का कुछ भी मानने से इनकार कर देता है। ये देखकर सेसिल उस लड़के से कहती है कि अगर उसने अगले चौबीस घंटे में उस ट्यूब की एंटीडोज नहीं ली तो उसका शरीर फट सकता है। अब ये सुनकर वो लड़का सेसिल को सच बताने के लिए मान जाता है। वो एक इस्माइल नाम के आदमी के बारे में कहता है। ये वही लड़का है जो बच्चों को ट्यूब्स बेच रहा था और उसी इस्माइल को पैसे देकर उसने अपने स्कूल में वो ट्यूब्स खरीदे थे। हमें अब एक नाजा नाम का आदमी दिखाया जाता है। नाजा उन लोगों के शरीर से खून निकालता है जिनके पास कोई सुपर पावर होती है।
और वो उस खून का इस्तेमाल ट्यूब्स बनाने में करता है। पर जब नाजा को इस्माइल के पिछले कुछ समय से गायब होने की खबर के बारे में पता चलता है तो वो अपने सभी आदमियों पर गुस्सा करता है और सभी को इस्माइल को किसी भी हालत में ढूंढ लाने के लिए ऑर्डर देता है। इसी बीच पुलिस इस्माइल के रहने वाली जगह का पता लगाती है और इस्माइल को पकड़ने के लिए उसके घर जाती है, पर इस्माइल उनके पकड़ में आने से पहले ही भाग जाता है। मोरो और सेसिल इस्माइल को पकड़ने की कोशिश करते हैं पर वो पकड़ में नहीं आता और उन दोनों को कुछ वक्त के लिए लगता है कि इस्माइल वाकई भाग निकला है। पर तभी मोरू को एहसास होता है कि पासी के एक शॉप में इस्माइल छुपा हो सकता है। वो दोनों इस्माइल को पकड़ने के लिए वहां जाते हैं और चालाकी से उसे ढूंढने लगते हैं। सेसिल इस्माइल को पकड़ने के लिए उसके पास जाती है और इस्माइल अपने हाथों से सेसिल के ऊपर आग फेंकने ही वाला होता है कि तभी मोरू आकर इस्माइल को फायर एक्सटिंग्विशर से हीट करके बेहोश कर देता है। इस्माइल को पूछताछ के लिए पकड़ लिया जाता है। सेसिल इस्माइल से पूछने की कोशिश करती है कि उसके साथ और कौन-कौन शामिल है, पर इस्माइल उसकी हर बातों का जवाब उसे नहीं पता है मैं देता है। मोरो खाना खाने किसी रेस्टोरेंट में आता है, तभी उसे कार्लो का कॉल आता है। कार्लो मोरो को किसी आदमी के बारे में बताता है जिसके पास लोगों को कुछ समय के लिए अंधा कर देने की शक्तियां होती हैं। मोरो कार्लो से इसके बारे में बात कर ही रहा होता है कि तभी पुलिस डिपार्टमेंट में उनके ऊपर वही शक्तियों वाला आदमी हमला कर कर सभी को अंधा कर देता है। सेसिल उस आदमी को पकड़ने के लिए उसके पास जाती है, पर उसे भी वो आदमी अपनी शक्तियों से अंधा कर देता है। सेसिल को कुछ ना दिखने के कारण वो रेलिंग से फिसल जाती है, जिसे देख मोरो उसका हाथ पकड़ने की कोशिश करता है, पर मोरो के हाथों से उसका हाथ फिसल जाता है और वो नीचे गिरने लगती है। तभी मोरो के हाथों में से एक अजीब सी शक्तियां निकलती हैं, जिसके कारण सेसिल जमीन पर गिरने से पहले ही हवा में रुक जाती है। मोरो सेसिल के पास जाता है और सेसिल को अपनी शक्तियों के बारे में बताता है। मोरो किसी भी चीज को अपनी शक्तियों से अपने हिसाब से हवा में कंट्रोल करने की ताकत रखता है। इस्माइल ये सब होते हुए देख रहा होता है, पर तभी नाजा के आदमी आके इस्माइल को अपने साथ ले जाते हैं। नाजा इस्माइल पर बहुत गुस्सा करता है क्योंकि इस्माइल वो अकेला आदमी है जो पैसे कमाने के लिए उन ट्यूब्स को बेच रहा होता है। नाजा अपने लोगों से इस्माइल को मारने के लिए कहता है, पर इस्माइल उसे एक आखिरी मौका देने के लिए रिक्वेस्ट करता है। इस्माइल मोरो के बारे में बताता है जिसके पास चीज़ों को हवा में कंट्रोल करने की शक्तियां होती हैं, लेकिन नाजा तब भी इस्माइल का गला दबा के उसे मार ही देता है। कैलिस्टा बास्केटबॉल की ट्रेनिंग देने के लिए आती है, पर किसी कारण उसके दो स्टूडेंट्स ट्रेनिंग पर नहीं आते।
कैलिस्टा एलेक्स नाम के स्टूडेंट से उन दोनों के बारे में पूछने जाती है, पर एलेक्स उसे कुछ भी बताने से इनकार कर देता है। पर आखिर में कैलिस्टा की हालत देखकर मान जाता है। एलेक्स कहता है कि वो दोनों आज किसी जगह पर ट्यूब खरीदने गए हैं। हम व्यूअर्स उन दोनों को देखते हैं जो नासा के ही आदमियों से ब्लू रंग वाली ट्यूब्स खरीदने गए होते हैं, पर क्योंकि उन ट्यूब्स में काफी ज्यादा शक्तियां होती हैं, वो दोनों उन ट्यूब्स के इस्तेमाल से ही मारे जाते हैं। इसी दौरान कैलिस्टा भी उधर पहुंच जाती है। वो आदमी जिसने उन बच्चों को ट्यूब्स दिया होता है, कैलिस्टा के आने से पहले ही वहां से भाग जाता है। इसके बाद हम पुलिस स्टेशन का सीन देखते हैं, जहां पर लिली की माँ लिली की मिसिंग कंप्लेन लिखाने आई होती है। पर दूसरी तरफ हम नाजा को देखते हैं जिसने लिली को रूडी की मदद से अगवा किया होता है। नाजा लिली के शरीर से भी उसका सारा खून निकाल रहा होता है, जिससे वो लिली के खून से नए ट्यूब्स बना सके। Then मोरो लिली के घर जाता है, जहां पर वो तहकीकात करना शुरू करता है। तभी कैलिस्टा भी वहां आ जाती है। कैलिस्टा मोरो की मदद करना चाहती थी, पर मोरो उसकी मदद लेने से इनकार कर देता है और वहां से चला जाता है। कैलिस्टा भी लिली के घर से बाहर निकल आती है कि तभी कैलिस्टा को सामने से सेसिल की कार जाती हुई नजर आती है। कैलिस्टा अपनी शक्तियों का इस्तेमाल कर कर देख पाती है कि कुछ ही देर में सेसिल पर कुछ लोग हमला करने वाले हैं। अब ये जानने के बाद कैलिस्टा सेसिल की जान बचाने के लिए उसके पास जाती है, जबकि दूसरी तरफ नाजा के लोग मोरो पर हमला कर देते हैं और उसको बेहोश कर देते हैं। नाजा के लोग मोरो को अपने साथ ही वैन में ले जा रहे होते हैं, पर मोरो बेहोशी की हालत में होकर भी वैन को अपनी शक्तियों से पूरी तरह से खराब कर देता है। कैलिस्टा सेसिल के साथ मोरो को नाजा के लोगों से बचाने आती है। इसी बीच रूडी मोरो के ऊपर गोली चला देता है और मोरो को वैन से बाहर फेंक देता है और अपने लोगों के साथ भाग जाता है। पर मोरो अपनी शक्तियों से उन गोलियों को अपने शरीर से बाहर निकाल देता है। सेसिल और कैलिस्टा मोरो को कार्लो के पास ले आते हैं और मोरो का इलाज करते हैं। कैलिस्टा सेसिल के पास आके मोरो के अतीत के बारे में बताती है। वो बताती है कि मोरो, कार्लो और एक गीगा नाम का आदमी था जो साथ मिलकर काम करते थे। ऐसे ही एक दिन किसी क्रिमिनल को पकड़ते वक्त मोरो गलती से गैस की टैंक पर गोली चला देता है, जिससे वहां पर एक बड़ा धमाका हो जाता है और गीगा मैन मारा जाता है। गीगा मैन की मौत का जिम्मेदार मोरो खुद को समझने लगता है, जिसके बाद उसने अपनी शक्तियों का इस्तेमाल करना बंद कर दिया था। कार्लो इसी बीच लिली के बारे में भी पता कर रहा होता है और हमें पता चलता है कि लिली कोई और नहीं बल्कि गीगा मैन की बेटी है।
इनकी बातें चल ही रही होती है कि सेसिल किसी एलिजाबेथ नाम की डॉक्टर का नंबर देखती है जो उससे मोरो के हाथ से मिला था। कार्लो एलिजाबेथ से मिलने उसके घर जाता है और बड़े ही चालाकी से एक माइक्रोफोन उसके घर पर लगा आता है, जिसके सहारे कार्लो एलिजाबेथ की सारी बातों को सुन सके। कार्लो को पता चल जाता है कि लिली को नाजा ने ही किडनैप किया है और लिली के शरीर से उसका खून भी निकाल रहा है। सेसिल एलिजाबेथ के ऊपर एक रिसर्च करती है और सेसिल को पता चलता है कि एलिजाबेथ किसी डॉक्टर के यहाँ काम कर रही होती है। सेसिल उसी डॉक्टर से मिलने जाती है और वो डॉक्टर से एलिजाबेथ के बारे में पूछती है। वो डॉक्टर सेसिल को एक बच्चे के बारे में बताता है जिसके पास किसी को भी अपने वश में कर लेने की शक्तियां होती हैं, पर एलिजाबेथ ने उसी बच्चे के शरीर से उसकी शक्तियों को निकाल दिया था, जिसके बाद वो बच्चा पागल हो जाता है और इसी के कारण डॉक्टर ने एलिजाबेथ को अपने लैब से हमेशा के लिए निकाल दिया। Then हमें एलिजाबेथ नाजा के लैब में दिखाई देती है और वो नाजा से लिली को छोड़ देने के लिए कहती है, पर नाजा ऐसा करने से मना कर देता है। और इसके बाद हमें पता चलता है कि एलिजाबेथ ने जिस बच्चे के शक्तियों को निकाल दिया था वो कोई और नहीं बल्कि नाजा है। इधर मोरू को होश आता है और सभी नाजा के ऊपर हमला करने के लिए प्लान बनाते हैं, पर जब वो नाजा के पास जाते हैं वहाँ पर नाजा अपनी अलग ही प्लानिंग के साथ रेडी रहता है और इन लोगों पर हमला कर देता है। वो अपने आदमियों को लिली के खून से बनी शक्तियों वाली ट्यूब्स को देकर पुलिस वालों के साथ लड़ने भेज देता है और लिली को अपने साथ लेकर वहां से भाग जाता है। पुलिस वाले नाजा के लोगों को एक एक करके मारने लगते हैं और उसी बीच मोरो उन लोगों से बचते हुए नाजा के पास आता है। नाजा अपनी आंखों से मोरो के ऊपर हमला करता है, पर तभी लिली को भी होश आ जाता है, जिसका फायदा उठाकर मोरो नाजा के ऊपर अपनी शक्तियों से हमला कर देता है। मोरो नाजा को अपने साथ ऊपर आसमान में ले जाता है, जहां पर वो अपनी पूरी शक्तियों का इस्तेमाल करता है और नाजा को मार देता है। पर ये देख सभी को लगता है कि मोरो भी मर गया होगा, लेकिन मोरो वापस सही सलामत नीचे आ जाता है। अब नाजा की मौत की खबर पूरे न्यूज़ चैनल में फैल जाती है, पर नाजा को किसने मारा ये अब भी एक राज बना हुआ रहता है। मूवी के आखिर में हम सेसिल, कैलिस्टा, मोरो, कार्लो इन सबको एक साथ देखते हैं। सेसिल मोरो के पास आती है और उसे एक मास्क देती है और कहती है कि वो अपनी सच्चाई को बिना किसी के सामने लाए अपनी शक्ति को दुनिया के हित में इस्तेमाल कर सकता है। और मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। अगर आपको मेरा ये एक्सप्लेनेशन पसंद आता है तो अप्रिशिएट करने के लिए एक लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हाँ, आपको नेक्स्ट कौन सी मूवी की एक्सप्लेनेशन सुननी है वो कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.